योगी जी होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ, तानी कहेंगे, तो भारत बंद है, बस बंद करके अपना एक ऐसास दिलाना है कि हम सब लोग एक है, और व्यक्तिगत रूप से और खुद स्वयम सेवी पधती से जब लोग शामिल होंगे, तब ही भारत बंद का असर हो उन से सत्ताधिश को सिववा सन तक जाने देंगे और नहीं जाने देंगे यह तै करने का, उन्होंने योगी जी को बिठाया, अब योगी जी गोरकपूर में थे, हमारा जना अंदुलनों का राश्रिय समन वहिवा था, तो हमने तो उनका नाम एक गुंडे जैसे पत्रकार इस प्रकार से सुना था और बाद में वो मुख्यमंत्री बन गए, तो कितना फर्क होता है, तो यूपी के अधार पर क्या फर्क राजनीती में आएगा, क्या बदलावाएगा, ये तै कर रहे हैं, संयूकता मिसान मुर्चा का हर मुद्दे पर कार्यक्रम में सामुईक नेत पर यूपी के जो खास संगठन है, जिसमें टिकाई जी का है, जिसमें अतुल कुमार अंजान और भारतीयकिसान सभावं का है, फिर अशिश मित्तल जी का है, अलग-अलग संगठन है, हमारा जन्ना अंदुलनों का राश्रिय समन्व है, जो सितापूर में, उन्नाओ में, अलग-अलग जगा स्थानिक स्तर पर संगठी चक्ति रखता है, सब मिल करता है करेंगे, जिस पत पर हम चलेंगे, योगी जी अभी यूपी मिशन से पहले ही, अभी अलान कर रहा है कि बिजली जो मतलब कटोती का नीति कनेक्शन का वो नहीं होगा, और गन्ना का रेट ये सोचने की बात है, ये समझेंगे नहीं तो योगी जी सत्तादीश मुक्यमंत्री नहीं कहले हैं, आखरी सवाल आप से, कि इन सरकार को लग रहा है कि उनको मुकाबला देने वाला कोई नहीं है, लेकिन पश्चिम मंगाल में हमने देखा कि किसानों ने क्या खूब मुका आखर नगर में जैसे आप कहा रही है कि चुनावी तयारिया होंगी, मुकाबला कैसा रहेगा, वो तो मुकाबला करने माला करने की कोई जरूरत नहीं ऐसा, जो कह रहे हैं, वो दिखावा है, अब उनको तो आत्मविश्वास दिखाना पड़ेगा, एक वो नाट्या चल र जो रुख भाजपा ने अपनाया, उससे ये साफ दिखाई देता है, कि उनको भी महसूस हो रहा है, उन्होंने वहाँ जो भी पूशिश आत्मविश्वास के साथ की, की हिंदू-मुस्लिम के आधार पर हम जीतेंगे, नहीं जीतने दिया बंगाल ने, तो यही बात तमिल- नाडू में भी उनको लग रहा था, कि अब जैलालिता जाने के बाद कोई ऐसी ताकतवर सत्ताधीश नहीं रही, लेकिन तमिल-नाडू में भी बहुत सारी पार्टी उन्हें समन्वें बनाया, केरल में तो उनको पाव भी नकने दिया, एक पुरसी नहीं मिली उनको, तो य जो भारतिय किसान संग या भारतिय मजदूर संग जो भारतिय जनता पार्टी के यूनियन्स या किसान संगटना रही है, वो भी हमको व्यक्तिकात रूप से कहते हैं, हम भी समझते हैं कि अगर कमपनिया आएगी, तो हम बरबाद हो जाएंगे, अगर मंडी में निजी मंड तो हमारी मंडी नहीं चलेगी यह मंडी के भाजपा के अध्यक्षबी कहते हैं तो ऐसा नहीं है कि असर नहीं आया है अब दिखाने वाले आपके जैसे मीडिया कम होते हैं जो मीडिया उनके गोद में जाकर बैठे उनसे बात करने की जरूरत नहीं है पर आज सोशल मीडिया पर भी वो कंट्रोल इसलिए कर रहे है क्योंकि उसका भी असर कहीं न कहीं आ रहा है और टोल वरकर्स को मैं उतर के कहने वाले जोहे से ज्यादा ताकत होती है इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मेधा पाटकर जी किसानों की जो यह अंदोलन चल रही है यह आज 9 महीने पू और वो क्या कुछ है पहले मैं आप कोई जानना चाहूंगी आपसे कि 9 महीने पूरे हो गए है सरकार अभी तक इन किसान जो भी अंदोलन है और जो मुद्दे हैं के इसमें बात करने को भी अपतयार नहीं है 22 जन्वरी को लास्ट बात वी थी अब तो बात भी नहीं हो रही देखें कि 9 महीने में तो बच्चा पैदा होता ही है और महीला एक खास जानती है क्या दर्द होता है एक कुछ पैदाईश का और ये जो निर्मान का कारिया इस अंदोलन से हुआ है उसने क्या-क्या पैदाईश की है एक तो एकता की, समन्वाई की, हिम्मत की, शहादत की, और बुनियादी परिवर्तन चाहा है, उसके मन्जिल निर्माण हुई है। और वो मन्जिल है गैर बराबरी खतम करने की। किसानों और उद्योग पतियों के बीच में हो। या जमीन मालिक किसान और मजदूरों के बीच में हो। या दली तादिवासी, किसान, मजदूर और दूसरे समाच के किसानों के बीच में हो। या किसानी में जो जो शामिल होते हैं, जिसमें मचुवारे हैं, पशुपालक हैं, ये सब के बीच में हो। ये सब दूरियां मिटाने का काम और निर्मान एक प्रकार से इस अंदोलन्ने किया है। अब आगे की दिशा, आगे की दिशा में बुनियादी सिध्धान्त तो बदलेंगे नहीं। जैसे अहीं सकी रहेंगे, जैसे जनशक्ती ही मुख्याधार रहेगी, सत्ता शक्ती नहीं, धनशक्ती नहीं, तो तन मन की बात जो ये अंदोलन जीवी हम सब कर रहे हैं, जो मूदी जी की मन की बात नहीं मान रहे हैं। जन जन की बाद सुनकर फिर आगे की दिशा और मन्जिल तई की जा रही है। आज तो कुछ सुझाओ मनजूर हुए है जिसमें एक है 25 सितंबर को एक भारत बंद का बड़ा कार्यक्रम और 5 सितंबर को मुझफर नगर में मिशन यूपी उत्तराखंड की शुरुवात उधगाटन। लेकिन आगे की दिशा मेरे ख्याल से अभी भी तै होनी बाकी है। कल दुपार तक ये सम्मेलन चलेगा जिसमें दक्षिन से लेकर उत्तर और उत्तर पूर्वा तक जो संगठनों के प्रतिनिदी आये हैं। उनकी क्या सुझाव है एक्षन प्लान के लिए ये सोचना समझना जरूरी है। और कुछ सुझाव जैसे मैंने सुझाव रखा है कि राश्ट्री अस्तर पर अब कायम की जन्ह संसत सापित की जाए। जैसे बड़्टरान डरसेल ने एक बार कहा था। तो 101 या 111 लोग ऐसे चुने जाए। जो कि सही प्रतिनिदी होगे। राज्यस सभा में भी किसान मजदूरों का प्रतिनिदी तो कोई नहीं होते। कलाकारों का प्रतिनिदी पो होता है तो नाज गाना होता है लमाशा होता है लेकिन किसानों मजदूरों की बात मेहनत कश्यों की बात जो होनी चाहिए आदी वासियों की दलिदी नहीं होती है तो जो महिला संसत बनती है वो भी महिलाओं की बात कहां तक उठाती है यह सवा के सलाह सुचन हो आम जनता के तो बहुत बड़ी बात होगी एक वैकल्पिक राजनीती की बुनियाद बन जाएगी दूसरी बात आप पूछ रहे हैं कि वह बात नहीं कर रहे हैं तो क्या होगा रोने की बात नहीं है उनकी बात करने के हम राही नहीं देखनी चाहिए हमने उन को निमंत्रित करना चाहिए एक मंच खड़ा करके वह मंच एंडी टीवी जैसा कोई माध्यम कर सकता है कोई माध्यम करताओं का एक समन्वय कर सकता है या संयुक्त किसान मोर्चा कर सकता है या कोई रिटायर्ड जजेस का एक ग्रूप कर सकता है कलाकार भी उसमें शामिल हो सकते हैं साहित तिक शामिल हो सकते हैं और उस मंच पर उनको हम बुलाएं चर्चा के लिए वो नहीं आएंगे हमने ऐसा कई बार किया है जैसे इंडरान कंपणी के सामने हमने लड़त ली जीद भी गए ये मंच पर उनके लिए कुरसिया खाली रखो मोदी जी अमित शाह और जो भी और वो नहीं आएंगे तो समाच को एक मेंसे जाने दो कि खुलम खुला आपको गवा रखकर हजारों को जो हम बाचित नहीं एक विवाद वाद विवाद भी हो तो वो करना चाहते हैं उसमें ये शामिल नहीं हो रहे हैं ये चुपचाप वहा रहे बार बार संचोधन करो संचोधन करो अरे आप शोध करता बन जाओ ताकि आपको समझेगा कि कॉर्परेट्स ने शिक्षा के स्वास्ते के ग्रोह निर्माण के इंफ्रास्ट्रक्चर के नदी और जलन नियोजन के हर शेत्र में कितनी हानी किया है कितनी गैर बराबरी बढ़ाई है कितना प्राकृतिक संसादनों का दोहन किया है आप समझेंगे और गरीबों को सेवा उनसे वंचित किया है केवल महंगाई नहीं हर सेवा की किमत दुगुनी चौगुनी दसगुनी करते हुए तो यह जरूरी है हमको कहना कि अगर यह मिटानी है तो आप हैं वो बताईए हम क्या चाहते हैं हम बताएंगे मुझे लगता है ऐसी एक अभी जन जन की बात यह कार्यकरम जनसाउसत के रूप में और आमने सामने मोदी शासन के नुमाहिन दे और आकार कॉंट्रेक्ट फार्मिंग को लेके एक चर्चा होती रहती है कि बहुत जादा नुकसान दे है और कॉंट्रेक्ट फार्मिंग का एक नया जो नुकसान है वह अभी अभी सामने आया है कि कॉंट्रेक्ट कंपनी ने जो सेव थे उसके रेट किष्ली बार के मुकाबले बहुत जादा कंपनी तो मतलब एक तरह से अभी कानून आया भी नहीं है लेकिन उसका असर अभी से दिखने लगा है और बहुत पहले से दिख रहा है कुछ राज्यों के कानूनों में जो एक्ट जैसे हमारे महराष्ट का उधर उसमें भी कॉंट्रेक्ट फार्मिंग का भाग रहा है लेकिन इतना चढ़ा बढ़ा कर कॉंट्रेक्ट करने वाले बड़े बड़े उद्योग पतियों को कानून होते हुए स्थान नहीं मिला अभी क्या है अभी मैं कल परसों की बात बता रही हूं हमारे धामनोत क्षेत्र में मध्य प्रदेश के जो धार जिले में आता है क्विंटल के क्विंटल मकाई लेके गए व्यापारी बड़े और किसी को भी पैसा नहीं लिया वो फरारी है पोलिस उनको डूड नहीं रही है मैजिस्ट्रेट के सामने कंज्यूमर फोरम जो होता है उसमें कितने सारे बीज में फसाया दान या गेहूं खरीदने में फसाया और तो और उपज लेकर यह जो बनाते हैं उसमें उधारन देती हूं हमारे ही क्षेत्र में मध्य प्रदेश के निम्रानी इंडस्ट्रियल स्टेट में अडानी की फॉर्चुन खबर आए है कि उनके वरकर्स को 12 घंटे काम लेकर सो या डेड़ सो रुपया देते हैं और गयहूं बिखता है 158 सो रुपया क्विंटल और यह गाटा आटा बिखते हैं 6,000 से 10,000 रुपय क्विंटल तो यह जो उन्होंने करोडों की कमाई किये वो किसानों के मजदूरों के बलबूते पर की है और ये प्रकृती कोई उनकी जाइदाद नहीं है और मोदी जी और सरकार जब उनके साथ भागीदारी करते हैं तो उनका जो हिस्सा होता है लाभों का वो उनको चुनाओ के समय लेते हैं समझ में नहीं आता है लोगों को कि कहां जाता है मुनाफा और य क्या होगा राशन व्यवस्ता खतम होगी यह सब तीनों बाते जुड़ी हुई है नीजी मंडिया उनको लग रहा है कि कोई चुनाउती देने वाला है नहीं सारवजनिक उद्योग में जिनको और्गनाईस सेक्टर वरकर्स कहते हैं वो भी और बहुत ज्यादा चुनाउती देने के लिए खड़े होने चाहिए हमारे अनौर्गनाईस सेक्टर जिनको कहते हैं वरकर्स वो ज् सब जादा लड़ते हैं पर अभी All India Trade Union Council भी समझ रही है किसानों के साथ तो जुड़ना ही है पर मजदूरों के भी एकता है बनी हुई धन्यवाद मोदी जी लेकिन उसको रास्ते पर उतारना जैसे किसानों ने उतरा है खुद को मजदूरों ने उतरा है खेती के हरों ने उत स्क्राइब करें और नोडिफिकेशन पानी के लिए बेल आइकन दबाएं